श्री गणेश विसर्जन 19 सितंबर को nagpur में बड़े पैमाने पर होगा। इसके लिए nagpur नगर निगम की ओर से व्यापक तैयारियां की गई है। प्रत्येक अंचल में भक्तों के लिए लोहे के केंद्र, सीमेंट के कृत्रिम तालाब, गड्ढे और कृत्रिम विसर्जन तालाब की व्यवस्था की गई है। सभी अंचलों में कुल 248 कृत्रिम विसर्जन तालाब बनाए गए हैं। हर जोन में विसर्जन रथ भी चलेगा। साथ ही भगवान शिव की मूर्तियों को nagpur शहर की किसी भी झील में विसर्जित नहीं किया जा सकता है। नगर निगम प्रशासन ने विसर्जन पर रोक लगाने का आदेश जारी किया है। इसलिए सभी झीलों में टीन की दीवारें लगा दी गई है और सभी झीलों में मूर्तियों के विसर्जन के लिए वैकल्पिक व्यवस्था की गई है। इन सभी कार्यों का निरीक्षण महापौर दयाशंकर तिवारी ने शुक्रवार को किया। उनके साथ स्थायी समिति के अध्यक्ष प्रकाश भोयर मौजूद थे।